गानी बावा ने जो अपने परस्टनल हाथों से ये हिन्दुस्तान बनाया था और चेनी हथोड़ी से काट कर पाकिस्तान अलग किया था तब लहरू जी ने अपने सपने में भी नहीं सोचा था कि पटेल की मूर्ति अपने जेव में लेकर घूमने वाले नरेगर मोदी के टाइम में एक अलपसंख्यक लड़का फेक नीज भी नहीं फैला पाएगा। आप सोचे कि एक अबदुल है कुछ करना चाहता है। इज्जत की रोटी कमाने से रोका था। चमतकार बेचा, वो चमतकार वैसे ही गिर गया जैसे हकीम उस्मानी के पास आने वाले किसी सलमान का अंग विशेस। अब आप ही बताईए, आरिफ, आदिल और मुशाहिद को मरदाना कमजोरी थी या उसी टाइप के समस्या तो वो हमारी डॉक्टर अजयता की आईरेट पिल भी इस्तेमाल कर सकते थे। फिर याद आया कि रेगिस्तानी सब्वेताओं में उटों से काम चलाने वाले इंटरनेट पे कहां पहुँच पाते हैं। आप कहेंगे कि प्रातर स्मर्नीय स्रियाजीत भारती जी ब्रो आप बीच बीच में थोड़ा रेगिस्तान और घुरों पे चले जाते हैं। तो ऐस अबने कृशनली का कहना था कि पाप से कहीं गले में पहनना था इन नोगों ने कहीं और पाहन लिया वह तो तुरंट असर करें। परस्टनीड लॉँ वाली आदालत ने कहा कि अबडुल को इंस्ट्रक्सयं सही से बताना चाहिये था। यह कहurate अधालत अदालत में तीनों स तो मैं कहूंगा कि इससे ज़्यादा असलील बात क्या होगी कि कोई आपके राम को ऐसे इस्तेमाल करता है आपको गाय के नाम पर ललकारता है और आप नपुनसकों की तरह सुनकर चुप रह जाते हैं खैर अबदूल को तीनों ने मिलकर कूट दिया कोई कहेगा कि पीतने वा करते हो जब तुम्हारे उनसट कार से वक जलाए जाते हैं और तुम उनके बारे में प्रश्न पूछने की जगए यह कहकर भावुक होते रहते हो क्यार उस आदमी की तस्वीर देखी ती जिसमें उस तलवार के सामने हाथ जोरकर गिर गिरा रहा था अब एक मोचू हमारे उनसट भाईयों को जब ट्रेन के डब्बे में आग लगाकर मारा गया था तो उन्हें गिर गिराने का भी मौका नहीं मिला होगा उनकी तस्वीरों के नाम पर जलते डब्बों से उतरते रंग और भुलाये जा चुके कुछ नाम है जो हमें याद नहीं तुम्हारे उनसट लोगों पर उनकी एक तस्वीर भारी परती है और तुम्हारे अंकित सर्मा के हाथ और दिलबर्नेगी के हाथ पाओ गर्दन भीहिन धर पर उनका ठहरा हुआ एक गर्व भारी पर जाता है इस तरह के निवीरी होने से इस पुनसत्त्य हींता से बेतर हम मर जाओ डूब कर श यह था पानी ही तो पीने आया था विचारा शमा चाहता हूं कि विश्यांतर हो गया पर स्वयम को कैसे रोकनूं जब आप मुझे मर्यादाओं और शब्दों के चुना और तथाकति तथियों की संपूरता पर ध्यान देने कहते हैं मैं यहत्य करूँगा कि मेरे तथि क्या होंगे और मैं यहत्य करूँगा कि कैसे एक हमले में कौन से नाम होंगे और उन नामों की बारंबारता का पैटर्न क्या होगा क्योंकि अगर वह नहीं हुआ तो फिर से कोई गोधरा का विशुद्द हिंदू विरोधि दंगा हिंदू के ही सर पर ठेंक दिया जाएगा इसल से लात खाता है दारी कटवाता है और हम यह तै करने में लगे हुए हैं यार एक हिंदू भी तो था उसमें इस 72 साल के बुड़े की धूरता देखो कि वह अपने ही कौम के ही लोगों से लात खाने के बाद भी कौम के अंतिम लक्ष की तरफ अपना योगदान दे रहा है कि उसे तो जैसराम बोलने बोला गया था और उसकी दारी हिंदों ने काटी अब्दूल अपने मार्ग से डिगा नहीं है अब्दूल अपने मार्ग से डिगता भी नहीं अब्दूल कमर पर बंबान कर बहत्तर हूरों की चाह में लिंग नितंब गवा कर भी जन्नत में सेक्स क मतेरने की चाह रखता है और काफिरों के बाजार में फट जाता है और तुम्हें इस बात की पड़ी है एक वायर जांच हो जाती कितनी बार जांच होगे हर बार यह सारी बाते जूटी निकलती हैं चाहे गुर्गाओं में मेरी टोपी फेक दी और पीटा वाला कंडो या फिर हर बार फाइदा उठाते रहें। देखो तो सही कि कैसे जुबैर, आरफा, सवा, नकभी, राना, अयूब, शमा, उस्मानी, निजामी ये एक साथ संगीत के किसी कंसर्ट में कंड़क्टर की और देखे भिना आरोह आवरोह के साथ भावु को रहे थे कि हाई दैया, वारत में मुसल्मान होना गुना हो गया है, हारी मुरी मैया, मुझे तो सर्म आ रही है कि मैं इस देश में हूँ, क्या मुझे अपना कुरूत दिखाने का हक है कि इस देश में अबदुल को जैसराम कहने पर कूटा गया। चुना वाले प्रदेश में हिंदू राष्ट ने एक मुसल चेकर है, लेकिन अब जो भी है तो सही, डार ही काटी और जैसराम परकर इनके स्थान विशेस में पुक पुक होने लगते हैं, जैसे हलाल करते वक्त मुर्गे का होता है। जुब्बू से रहा नहीं गया, या वैचारिक स्खलन रोक नहीं पाया, जुब्बू और लेकिन आपको हमारे वीडियो में आवाज सुनाई देगी, अगर आप पॉज करके सब्सक्राइब कर लेंगे और कसम खाकर दस-दस लोगों से करवा देगे। क्योंकि प्रातास्मणिय स्रीयजीत भारती जी जब पंचर पुत्रों की लेते हैं, तो लंबे समय तक लेते है आप तो उनका नेचर जानते ही हैं, वो पंचर पुत्र हैं, वो पानी में हवा के बुलबुले देख सकता है, पानी नहो तो उंगली रखकर ध्यान लगाकर आपके टायर का पंचर ढून देगा, वो कुछ भी कर सकता है क्योंकि ऐसे लोग बच्पन से पहारों पर चमतकार देखने जाते रहें, कुछ पंचर पुत्र और कुछ खबरों का धंधा करने वालियां, या खबरों के कोठों पर बैट कर फेक निउज के तबले पर थिरकते खाला जाने, इनका पूरा जीवन इसी जहरीले नेरेटिव को बनाने में, इसी खबरों की वेश्या वृत्ति मे समाज में बिगटरी और समप्रदाइकता फैलाने में बीता है, कौमी वर्चा सुकी चाह में कौमी विक्टिम कार्ड का दोरा खेल खेलते ये लोग, समाज के कोड हैं, इनसे बच कर रहें, जन हित में जारी, तो जुबैर और उसके गैंग ने तुरन थी, टूलकिट वाले एक म्यूट वीडियो में, जैसराम सुनते हुए, हिंदुों पर सारा बोश डाल दिया, कि देखो, मुसल्मानों का जीना दुभर हो गया है, अब हम कहां जाएं, हमें तो जीने की लिए आजादी नहीं है, सुरा भासकरतक को अपना मेल काम छोर कर ट्वीट करना पड़ गय ऐसे कई अद्रिश जैसराम जून 2019 से सुने गए, लगता है कि उर्जा के उत्पादन के नियमों के नुसार एध्या के किसी मंदिर में बोले हुए जैसराम की दुनी, ब्रमांड में अनंतकाल से विचर रही थी, और कालांतर में वो अब्दुलों और अहमदों को बिनाबा मुझे तावीज के चमतकार पूरा विश्वास है, आप ही सोचिए कि मुसल्म इमान वाले लोग कभी जूट बोल सकते हैं क्या अल्तकिया, अल्चद्दर, अल्रजाई, अल्कुरसी, अल्टेबुल, अल्सकोडा, अल्लह सुन, कहते हैं कि उपर वाले के डंडे में आवाज फ्रीज नहीं होती, इसकांतल में समच्य आया, एक डिपेंड करता है कि किस धर्म के मजभब का उपर वाला है, इस पर भी डिपेंड करता है कि डंडे से पीता जा Syria, कोई और ही विशैशकारी हो रहा है, फैर पुलिस थे टंडा होता है, वह कानूनी रूप चले तो कर कुछ विशेस कारियों में भी प्रियोग में लाया जाता रहा है अब देखिए कि घाजियाबाद की पुलिस ने इस फर्जी ख़बर का खंडन किया और लोगों को सचेद किया कि भरिया फेक न्यूज मत फैलाओ लेकिन फेक न्यूज फैलाने वाले लोग जैसे कि जुबा बार हाती है कि समाज में हिंदु मुसल्मान का काम हो जाता है जब यूपी पुलिस ने ध्यान दिलाया और ट्विटर पर इनके फैलाए गए रायते पर तबलीगी टाइप की थूतु हुई तब 21 घंटे बाद माफियों का दार चला उसमें भी कंडिशन सप्लाइट की बात करती थी कि किसे को क्या पता चलेगा चल भी गया तुम का क्या बिग्रे वह अपने जहर को टकने तक की लंबाई का वहिचारिक स्वतनता वाले पैजामे में वह चुपा लिया करते थे अब क्या कि पाजामे का पीलापन अब दिखने लगा है लोग पकड़ कर पूछने फ़लाने रिपोर्ट के अधार पर था मेरा वाला तो डिंडोंग डिंडोंग करता है मैं तो कातीम कि जी तूथ प्रिवेल करें जल्दी सुब्स आप सोचे क्या-क्या दिन दिखाता है कि राणा अयूब जैसे लोग जो गोधरा के दंगों पर काल्पनी कहानियों की कर रही है। वहीं दूसरे मज़ेदार बात यह हुई कि ट्विटर अपने अलग लाइन पर चल रहा है। उसके M.D. ने का कि वो तो सेल्स हेड है। और वो ट्विटर के ले काम करता है कि नहीं वह भी उसे नहीं मालूम। उसने का कि उसे तो अपनी टीम के भी लोगों के नाम नहीं मालूम है। सरकार अलग टेंशन में है कि ट्विटर को साथ आठ वार अंतीम चेतावनी देने और एक से तीन गिनने में बीस दिन गवाने के बाद भी। ट्विटर ने अभी तक कोई अफसर नियु गिन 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 मर गई में गिन कितने बार आता है। रवी संकर प्रसाद तब से हाई फिडल्टी ओडियो सिस्टम लगवा कर यह गाना रीपीट मोड पर सुन रहे हैं ताकि ट्विटर को ट्वीट करके करारा जवाब दिया जा सके कि भारत सरकार इतनी भी कमजोर नही है कि एक गाने में गिन कितने बार आया हूँ न बता सकी। वहीं ट्वीटर की चाल यह है कि वो किसी विस्थिति में जी जाएगा क्योंकि अगर हमारी आईटी मिनिस्ट्री के मंत्री जी ने गिन की संख्यां 11 बताई तो वो कहेंगे कि नागिन में भी तो गिन आता है और 12 है कहा तो वो कहेंगे हमने तो सिर्फ इंडिपेंडेंट गिन गिनने को कहा था फिर रविशंकर प्रसाद जी ट्विटर पर लिखेंगे कि विदेशियों ने हमें सर्थोमस रोके ही समय से धोखा दिया है जैक कोई नया नहीं है इसका मुतोर जवाब दिया जाएगा हमारे सरकार के सूत्र बताते हैं कि रविशंकर प्रसाद के मंतराले की तरफ से ट्विटर कार्याले में एक नया नोटी सबढ़े जाए जिसमें यह पूछा जाएगा कि दूले का सहरा सुहाना लगता है दुलहन का तो दिल दिवाना लगता है में कितनी बाद दर्कन का सहीं उत्तर जानने के लिए रवी संकर जी की ट्वीट परते रहिए नमस्कार